हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को हमारे YouTube channel Pooja technical classes पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BTSC JE के नई अपडेट का, क्या कुछ अपडेट चल रहा है, रिवाइज रिजल्ट के लेकर जो है कि हम इस वीडियो में बात करेंगे, किस तरीके से जो है रिवाइज रिजल्ट जारी करेगा आयोग, उसके लिए क्या प्रयास किया जा रहा है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और जो बच्चे BTSC JE में सिलेक्टेड थे, जिनका जो है कि सिलेक्टेड लिस्ट में उनका नाम आ चुका था, अभी तो वो रिज़ल्ट हटा दिया गया है वेबसाइट से, बट जो बच्चे को सिलेक्शन हो गया था उन सभी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। घर पे बैठकर जो है कि डिप्रेस होने से अच्छा है कि प्रयास किया जाए और जल्द से जल्द आयोग को निर्णय लेने पर मजबूर किया जाए और जल्द इस BTSC JE के रिज़ल्ट को क्लियर किया जाए और जो है कि इसका नियुक्ति प्रक्रिया को क्लियर किया जाए। इसके ऊपर क्या कुछ वर्क चल रहा है और सभी मिलकर जो है कि क्या कुछ करने का निर्णय लिया गया है, सभी को इसमें सपोर्ट करना है, साथ देना है, ताकि जल्द से जल्द BTSC JE क्लियर हो और न्यू एडवर्टाइजमेंट BTSC JE में जो तैंतीस सौ प्लस वैकेंसी आने वाली है BTSC JE का, वो जल्द से जल्द नई विज्ञापन जारी हो और उसमें जो है कि न्यू बच्चों को, जो न्यू स्टूडेंट है उनको मौका मिले नई भर्ती में, नई प्रक्रिया में शामिल होने का। तो ये प्रयास करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि यूँ बैठकर वेट करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। जिस तरीके से आज तक आप सभी लोग प्रयास किए हैं और उसके तत्पश्चात जो है कि परिणाम आप लोग को देखने को मिला है, उस तरीके से जो है कि एक बार फिर से आप लोगों को प्रयास करना है। और उसके बारे में क्या कुछ कम्युनिटी जो है कि बैठक हुई है, बैठक में क्या कुछ बात हुई है, वो हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। उससे पहले मैं आप सबको बता दूं, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको क्या होगा कि हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और बिहार में जूनियर इंजीनियर से related जितने भी वैकेंसी आएगी, चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस हो या किसी प्रकार के जॉब अपडेट, हमारे चैनल के माध्यम से अपडेट दे दिया जाएगा। टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाएगा। सो गाइज़, आप लोग बहुत ध्यान से सुनिएगा। कन्या अभियंता एसोसिएशन मनरेगा बिहार का केंद्रीय कमेटी की बैठक आज संपन्न हुई थी, जिसमें कि बीटीएससी रिजल्ट से संबंधित प्रस्तावित चौबीस पाँच दो हज़ार बाईस के महाधरना में शामिल होने का निर्णय किया गया है और इससे संबंधित सभी जिला अध्यक्ष को तैयार करने का निर्देश दिया गया है। सभी विभागों को एक साथ कर बनाए गए बीटीएससी वर्किंग कमेटी द्वारा अब तक कोई कार्यक्रम प्रस्तावित नहीं किया जाना और कोई भी दिशा निर्देश नहीं दिए जाने पर घोर आपत्ति दर्ज की गई है। अतः सभी साथियों से निवेदन है कि इस पर जल्द से जल्द कार्यक्रम बनाकर एकता के साथ आगे बढ़े। और ये देख सकते हैं सचिव कन्या अभियंता एसोसिएशन मनरेगा। तो जो बच्चे का सिलेक्शन हो गया है, प्लीज़ उन सभी से रिक्वेस्ट है जो है कि सभी लोग साथ आ जाइए और एक बार फिर से महाधरना में शामिल होकर इस धरना प्रदर्शन को सफल बनाएं और इस पे मजबूर कर दे आयोग को जो है कि जल्द से जल्द कोई निर्णय लेने का और ये बहाली को क्लियर कराने का। आप लोगों को हमारी अपडेट अच्छी लगी हो और आगे का जानकारी पाना चाहते हैं तो जुड़े रहिए चैनल से। आगे क्या रणनीति तय होती है हम अपने वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाते रहेंगे। बिहार तकनीकी सेवा आयोग द्वारा जारी कन्या अभियंता की भर्ती प्रक्रिया में राजकीय पॉलिटेक्निक बिहार के अभ्यर्थी जो कि 40 प्रतिशत रिजर्वेशन की मांग कर रहे हैं, जो कि पटना हाई कोर्ट द्वारा इसको निरस्त कर दिया गया है, हटा दिया गया है। हटाया नहीं गया है बट 40 परसेंट रिजर्वेशन के कैटेगरी में जो है एसबीटी से पास प्राइवेट अभ्यर्थी भी शामिल हो चुके हैं। और चालीस प्रतिशत रिजर्वेशन को सिर्फ राजकीय पॉलिटेक्निक से उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए सुनिश्चित करते हुए परिणाम जो है यथाशीघ्र प्रकाशित करे, इस तरीके से आयोग को अभ्यर्थियों के द्वारा दबाव बनाया जाएगा। और जो बच्चे जो है कि जल्द इस पे रिवाइज रिजल्ट जो है कि देखना चाहते हैं तो आप सभी एक साथ आएँ, आगे आएँ और इस पे एक बार पूरी तरीके से कोशिश किया जाए, जल्द से जल्द जो भी निर्णय लिया जाए फोर्टी परसेंट रिजर्वेशन इंक्लूड कर कर या फिर जो भी जजमेंट है उस पर लिया जाए और किस प्रकार का ये जो है कि नियम बनता है, क्या निर्णय निकलता है, क्या आगे रणनीति बनता है, वो सारे चीज़ को देखते हुए आयोग जल्द से जल्द इस पर फैसला ले और आगे बहाली प्रक्रिया को बढ़ाए। यही हम सभी का उम्मीद है और जल्द से जल्द नई विज्ञापन जारी करें, जो बच्चे तीन साल से दो साल से वेट कर रहे हैं नई विज्ञापन जारी होने का। आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल से जुड़े रहिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much watching this video.